Hello everyone, welcome to Vansh Smart Classes Jaipur. हम आपके लिए लेके आए हैं CMA Inter Direct Tax के एमसीक्यूज। 200 एमसीक्यू हम ऑलरेडी कर चुके हैं, तो चलिए उसके आगे शुरू करते हैं। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लीजिए ताकि आगे के वीडियो आपको मिलते रहें। क्वेश्चन नंबर 201 क्या कह रहा है? Short term capital gain on sale of listed shares <clears throat> on which STT paid in a recognized stock exchange is chargeable to tax. देखिए, अगर हमने लिस्टेड शेयर्स को रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू बेचा है और जिस पे एसटीटी पेमेंट हुआ है, तो वहां पे होने वाला शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन 111 ए में कवर होता है, और अगर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगा तो 112 ए में कवर होगा। तो ये किस रेट से टैक्सेबल होता है सर? 15%, 15% की स्पेशल रेट से टैक्सेबल होता है। Question number 2, when the total income of individual exceeds rupees 50 lakh, अगर इंडिविजुअल की टोटल इनकम 50 लाख से ज्यादा है तो सरचार्ज क्या लगेगा? देखिए सर, इंडिविजुअल पे चार तरीके के सरचार्ज लगते हैं, 10, 15, 25, 37। अगर इनकम 50 लाख से 1 करोड़ के बीच में है तो 10%, 1 करोड़ से 2 करोड़ के बीच में है तो 15%, 2 करोड़ से 5 करोड़ के बीच में है तो 25% और 5 करोड़ से ऊपर है तो 37%। यहाँ पे बात है सर 50 लाख से ज्यादा है तो, तो पहला सरचार्ज लगेगा 10%, तो आंसर हो जाएगा सी 10%। ओके, चलिए नेक्स्ट लिखा है when the amount is withdrawn from NPS it is chargeable to tax to the extent the withdrawal exceeds कितना percent of contribution by the assessee। मतलब जब आप एनपीएस से पैसा विड्रॉ करते हैं तो बताया था कल भी, लास्ट वीडियो में भी आपको कि अगर पार्शियल विड्रॉल होता है तो 25% ऑफ कंट्रीब्यूशन ऑफ असेसी तक, और अगर कंप्लीट होता है तो 40% एग्जेम्प्ट रहता है। <clears throat> ठीक है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा 25%। नेक्स्ट आ जाइए सर क्वेश्चन नंबर 204 क्या कह रहा है? Miss Jyoti age 23 years got married and left India to join her husband to the United Kingdom. On 10th June 2021, she had never left India earlier. वो इससे पहले इंडिया से बाहर कभी नहीं गए थे। Her residential status for the assessment year 22-23 आपको बताना है, राइट? मैंने आपको बोला हुआ है कि जब भी रेजिडेंशियल स्टेटस डिटरमाइन करना हो सबसे पहले ये निकालिए कि आप प्रीवियस ईयर में कितने दिन इंडिया में थे। प्रीवियस ईयर है 21-22, 21-22 में ये कितने दिन इंडिया में थे सर? 30 दिन अप्रैल के, 31 दिन मई के और 10 दिन जून के। बताइए इतने ही दिन इंडिया में थे, तो ये टोटल थे 30, 60, 70, 71 डेज इंडिया में थे। अब 71 डेज इंडिया में थे तो 182 डेज की कंडीशन तो फुलफिल होती नहीं है। दूसरी कंडीशन और है हमारे पास, वो क्या है?
60 डेज इन प्रीवियस ईयर, क्या हो रहे हैं? हो रहे हैं। उससे पहले के 4 साल में 365 दिन, क्या वो भी हो रहे हैं? हो रहे हैं। सर कहाँ लिखा है? देखो ये लिखा है कि उन्होंने आज से पहले इंडिया कभी छोड़ा ही नहीं, तो इसका मतलब बेसिक कंडीशन फुलफिल हो रही है। साथ ही साथ जब आज तक इंडिया छोड़ा ही नहीं तो पिछली दो कंडीशन जो है 7 साल में 730 दिन और 10 साल में 2 बार रेजिडेंट, वो भी कंप्लीट हो रही है। तो इस तरीके से A plus B plus C तीनों कंडीशन फुलफिल हो रही हैं और मिस ज्योति जो है वो क्या बन जाएँगे? रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरी रेजिडेंट, ये ऑर्डिनरी रेजिडेंट बन जाएँगे। ओके, चलिए question number 205, while computing TDS on salary paid to employee, the losses given below to the applicable extent would be considered by the employer. देखिए सैलरी पे जब टीडीएस काटा जाता है ना तो इनकम सारी कंसीडर की जाती है, ठीक है, जो जो आप फॉर्म 16 में डिक्लेयर करेंगे, पर लॉस जो है वो सिर्फ और सिर्फ हाउस प्रॉपर्टी का कंसीडर किया जाता है, उसके अलावा किसी भी लॉस को कंसीडर नहीं किया जाता। तो आंसर हो जाएगा B, loss from house property, right. <clears throat> Okay, क्योंकि ऐसे अगर सारे लॉस हम कंसीडर करने लगे तो फिर टीडीएस कटेगा ही नहीं, ठीक है। तो इसलिए बोला कि नहीं, हम सिर्फ हाउस प्रॉपर्टी का लॉस ही कवर करेंगे, बाकी लॉस है तो आप बाद में रिफंड ले लेना जब आप अपनी रिटर्न फाइल करो तब, अभी तो हम टीडीएस काटेंगे, right. Question number 206, when tax is not deducted at source on annual rent of rupees 2 lakh, अगर 2 लाख का हमने आपको इंटरेस्ट दिया, रेंट दिया और उस पर हमने आपका टीडीएस नहीं काटा, ठीक है, paid to the landlord by a company, the amount liable for disallowance, तो कितना अमाउंट डिसअलाउड हो जाएगा बताइए जी। तो देखिए इसमें एक अमेंडमेंट है, मैं बता देता हूं आपको, इसमें एक अमेंडमेंट है, ठीक है। जब ये क्वेश्चन बनाया गया था तब इसका आंसर कुछ और था और आज के प्रेजेंट सिनेरियो में इसका आंसर कुछ और है। पहले हम ये बात करते हैं उस टाइम पे इसका आंसर क्या था। देखो पेमेंट किसने किया है, बाई ए कंपनी किया गया है, राइट, ओके, और टीडीएस नहीं काटा गया है। हमने ये पढ़ा हुआ है कि अगर टीडीएस नहीं काटा जाता है तो 30% एक्सपेंसेस डिसअलाउड होता है। तो पहले वाले हिसाब से तो 2 लाख का 30% मतलब कि 60,000 रुपए डिसअलाउड होने चाहिए थे, ठीक है। तो सही जवाब तो यही है इसका कि 60,000 रुपए डिसअलाउड हो जाएँगे 30% ऑफ रेंट। पर अब हम बात करें तो अब 2,40,000 तक के एनुअल रेंट पे टीडीएस कटता ही नहीं है। पहले क्या होता था, 1,80,000 की लिमिट थी, उससे ऊपर होते ही टीडीएस कट जाता था। अभी 2,40,000 की लिमिट कर दी है, वहां तक टीडीएस नहीं कटता है, ठीक है। तो ये जब क्वेश्चन बनाया गया था तब 1,80,000 के हिसाब से बनाया गया था, तो उसके हिसाब से सही जवाब है 60,000 रुपए। जबकि अगर यही क्वेश्चन 2,40,000 के हिसाब से बना होता तो हम कहते हैं कि भैया टीडीएस काटने की लाइबिलिटी है ही नहीं, और जब लाइबिलिटी है ही नहीं तो कोई भी खर्चा डिसअलाउड नहीं होगा। तो प्रेजेंट सिनेरियो में इसका आंसर है नील, और जो क्वेश्चन बनाया गया था जिस कॉन्टेक्स्ट में उसके हिसाब से आंसर है 60,000। सर हमें क्या करना है? अरे भाई आपके लिए क्वेश्चन जब एग्जाम में आएगा तो वो एक ही एस्पेक्ट देगा, या तो वो रेंट 240 से ज़्यादा कर देगा, ठीक है, और अगर 240 से कम रेंट रखता है तो वो पूछना ही आपसे ये नील वाला पॉइंट चाहता है। ओके, चलिए नेक्स्ट कह रहे हैं, अ, 207, when the assessee has loss from house property, the maximum amount of such loss eligible for set off against other permissible income would be. देखिए हाउस प्रॉपर्टी का जो लॉस है इंट्रा हेड में तो आप कितना भी सेट ऑफ कर सकते हैं, मतलब सेम हेड से तो आप कितना भी सेट ऑफ कर सकते हैं, पर इंटर हेड एडजस्टमेंट की जब बात आती है तो मैक्सिमम 2 लाख तक का ही लॉस आप सेट ऑफ कर पाते हैं। मतलब हाउस प्रॉपर्टी के लॉस में इंटर हेड एडजस्टमेंट 2 लाख से ज्यादा का नहीं हो सकता सारे हेड को मिला के। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर आइए 208 के ऊपर, क्या कह रहा है 208? When a capital asset was acquired on 1st April 1990 and sold in June 2017, the cost of acquisition or the fair market value as on the date at the option of the assessee is to be adopted for indexation purpose. कि भैया कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकालते टाइम पे हम कौन सी मार्केट वैल्यू लेंगे? तो देखिए सही जवाब है इसका 1 अप्रैल 2001। अगर कोई भी असेट आज की डेट में हम बात कर रहे हैं, अगर कोई भी असेट 2001 से पहले की अक्वायर्ड है और उसको हमें बेचना है तो हमें 1 अप्रैल 2001 की वैल्यू को और एक्चुअल कॉस्ट को which ever is higher जो होगा उसको आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन माननी होगी। ठीक है, पहले ये 1981 हुआ करता था, इससे पहले, ठीक है, हर 20 साल में ये चेंज हो जाता है। आने वाले टाइम में ये 1 अप्रैल 2021 हो जाएगा, समझ गए? तो अभी है 1 अप्रैल 2001। Question number 9, when a motor car is sold for rupees 12 lakh by a dealer to a buyer holding pen, the amount of tax collected at source, मतलब टीसीएस कितना कलेक्ट होगा? तो आपको बताया हुआ है अगर 10 लाख से ज्यादा की कार आप परचेज करते हैं तो आपसे 1% टीसीएस चार्ज किया जाता है। 1% जो टीसीएस चार्ज होता है वो बैलेंस अमाउंट पे नहीं होता, वो टोटल अमाउंट पे होता है। That means अगर आपने 9 लाख की गाड़ी खरीदी तो कोई टीसीएस नहीं है, पर 12 लाख की गाड़ी खरीदी तो पूरे 12 लाख पे 1% मतलब कि 12,000 का टीसीएस आपसे कलेक्ट किया जाएगा। हमें यही पूछा है फिलहाल।
कि कितना टीसीएस कलेक्ट करेंगे, तो हम बोलेंगे सर 12 लाख की गाड़ी पे 1% 12,000 रुपये आपसे कलेक्ट किया जाएगा। ओके, चलिए question number 10, cash donation given to charitable trust approved under section 80G is eligible for deduction under that section when the amount of donation does not exceeds. कितने रुपए से ज्यादा का कैश डोनेशन नहीं होना चाहिए? मेन मुद्दा है कैश डोनेशन, कितने रुपए से ज्यादा का कैश डोनेशन नहीं होना चाहिए? तो आंसर इज 2000, 2000 से ज्यादा का कैश डोनेशन नहीं होना चाहिए। ठीक है, अगर आपने 2000 से ज्यादा का कैश डोनेशन किया है तो आपको कोई डिडक्शन नहीं मिलेगी, चाहे आपने किसी भी फंड में डोनेट क्यों ना किया हो। ओके, आगे आ जाइए sir, question number 211। In the case of domestic company, turnover of gross receipt is 70 crore. The basic rate of the income tax applicable for computing as normal provision of would be when the turnover of the company has been 390 crores in the previous year relevant to the previous year assessment year 1920. ठीक है, तो सर बताया हुआ आपको कि अगर टर्नओवर 400 करोड़ से ज़्यादा नहीं होता है तो इन दैट केस रेट जो है नॉर्मल वो 25% लगेगी। देखो वैसे तो बेसिक रेट 30% है, पर ये टर्नओवर के क्राइटेरिया के हिसाब से देखेंगे तो 25% हो जाएगा। तो सही जवाब है 25%। क्वेश्चन नंबर 212 क्या कह रहा है? The maximum marginal rate that applicable for individual taxpayer having total income of rupees 1.5 crore including surcharge and health and education cess. देखिए वैसे तो जो एमएमआर होती है ना, नॉर्मल एमएमआर, वो तो होती है 30% प्लस 37%, किसका? 30% का 37%, ठीक है, और प्लस 4% किसका? इन दोनों का मिला के 4%, इस तरीके से चलता है। तो ये आती है आपकी 42.744%, इसको बोलते हैं एमएमआर। पर यहाँ पे हमें कुछ और पूछा गया है, हमें बोल रहा है अगर किसी पर्सन की इनकम 1.5 करोड़ रुपए है तो उस टाइम पे उसके लिए एमएमआर क्या है? तो हम कहेंगे सर 30% तो टैक्स है ही। 1.5 करोड़ इनकम होने के लिए वन पॉइंट, अ, सॉरी, 15%, कितना? 15% सरचार्ज लगाना होता है, तो 15% सरचार्ज लग जाएगा और 4% एच ई सी लग जाएगा। तो 30 का 15% 4.5, तो ये हो जाएगा 34.5 प्लस उसका 4%, तो आंसर आ जाएगा 35.88%, 35.88%, राइट।
आगे आ जाइए सर, क्वेश्चन नंबर 13 क्या कह रहा है? When a charitable trust under section twelve double A pay a rent of rupees 50,000 towards rent to a resident for premises occupied by it without deduction of TDS for the entire previous year. पूरे साल में आपने 50,000 रुपए का रेंट पे किया है और आपने उस पर कोई टीडीएस नहीं काटा है, तो कितना खर्चा डिसअलाउड हो जाएगा ट्रस्ट का? हम कहेंगे सर नील। क्यों? क्योंकि सर 50,000 तक का अगर सालाना रेंट है तो उस पर तो टीडीएस बनता ही नहीं है। टीडीएस तब बनता है जब 2,40,000 से ज़्यादा का रेंट हो। ओके, तो इसलिए यहाँ पे टीडीएस बनता ही नहीं है, और बनता नहीं है तो काटने की जरूरत भी नहीं है, और जब काटने की जरूरत नहीं है तो डिसअलाउंस भी नहीं होगा। आगे लिखा है the lock in period for capital asset, uh, capital gain bond issued by NHAI for the purpose of determ-, uh, deduction under section 54 EC. 54 EC में डिडक्शन लेने के लिए बॉन्ड कितने साल तक खरीदने पड़ेंगे? तो आंसर is 5 years. पहले ये 3 साल हुआ करते थे, पर 2018 के बाद में जो बॉन्ड जारी किए जाते हैं उसके लिए ये टाइम 5 साल का कर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 215 देख रहे हैं। The TDS rate for the payment made to a non-resident sports person. अगर नॉन रेजिडेंट स्पोर्ट्स पर्सन को आप कोई पेमेंट कर रहे हैं तो उस पर टीडीएस कितना कटेगा? देखिए, जब हम रेजिडेंट को पेमेंट करते हैं तो सिर्फ, आ, प्रिस्क्राइब रेट से टीडीएस काटते हैं, पर जब नॉन रेजिडेंट को पेमेंट करते हैं तो साथ में एचईसी भी शामिल करते हैं। तो यहाँ पे रेट है 20%, यहाँ पे रेट है 20% प्लस 4% एचईसी, तो 20% प्लस 4% एचईसी मिला के इफेक्टिव रेट जो होगी 20.8% रहेगी। <clears throat> आगे चलते हैं question number 216। Where a partner of the firm transfer any capital asset to the firm by way of capital contribution for the purpose of computing capital gain in the hands of the partner, the amount of deemed sale, uh, consideration is. जब कोई पार्टनर अपनी asset as a sale, uh, capital contribution firm को दे देता है तो in that case, uh, sale consideration क्या होगा, ये पूछा है। तो हमने बताया हुआ है कि सर वो उस दिन मार्केट वैल्यू क्या थी उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, बुक्स में कितनी वैल्यू पे उस असेट को रिकॉर्ड किया गया है इस बात से फर्क पड़ता है। तो आंसर आ जाएगा यहाँ पे the value, the amount recorded in the books of the firm. जितनी बुक्स में एज ए कैपिटल कंट्रीब्यूशन आपका अमाउंट जमा किया गया है वही आपके लिए सेल कंसिडरेशन होगा। आगे सुनिए सर, नेक्स्ट क्या कह रहा है।
नेक्स्ट बोल रहा है sir, when the gross receipt of a profession exceeds rupees, कितने रुपए से प्रोफेशन एक्सीड होनी चाहिए कि आपको 44 एडी में ऑडिट करवानी पड़े, ठीक है। आपकी रिसिप्ट कितने से एक्सीड होनी चाहिए कि आपको 44 एडी में ऑडिट करवानी पड़े, साथ ही साथ 44 एडीए के रूल आपके ऊपर ना लगे। तो देखिए पहली बात तो देखो यहाँ पे आपको प्रोफेशन की बात की गई है, प्रोफेशन के केस में 50 लाख की लिमिट है, 50 लाख तक आपको टी डी, अ, ऑडिट नहीं करवानी है, 50 लाख से ऊपर रिसिप्ट होते ही आपको ऑडिट करवाने की रिक्वायरमेंट आ जाती है और 44 एडीए भी आप नहीं ले पाते हैं। तो आंसर will be 50 lakh, <clears throat> 50 lakh answer आपका हो जाएगा। 50 लाख से ऊपर होते ही आप 44 एडीए नहीं ले पाएंगे। आगे चलते हैं question number 218, medical insurance premium incurred for senior citizen is eligible deduction up to. देखिए अगर आप खुद के स्पाउस के और बच्चे के लिए करवाते हैं मेडिकल इंश्योरेंस तो 25,000 तक की डिडक्शन मिलती है, पेरेंट्स के लिए करवाते हैं तो भी 25,000 की डिडक्शन मिलती है। बट अगर कोई सीनियर सिटीजन है इन that case ये 25,000 का अमाउंट बढ़ के 50,000 हो जाता है। तो यहाँ पे हमारा सही जवाब रहेगा 50,000 रुपीज। ओके, चलिए next question number 219, when a resident senior citizen having gross total income of five lakh fifty-six thousand has derived interest from saving account on a nationalized bank is 8200 rupees and fixed deposit interest of rupees 47,000 from such bank. दो इंटरेस्ट मिल रहे हैं, सेविंग बैंक पे 8,200 और एफडी पे 47,000 from such bank. He is eligible for deduction. उसको कितनी डिडक्शन मिलेगी? तो आपको बता दें कि 80 टीटीबी सेक्शन यहाँ पे लगेगा। नॉर्मल पर्सन के लिए 80 टीटीए लगता है और सीनियर सिटीजन के लिए 80 टीटीबी लगता है। और एज पर 80 टीटीबी आपको term deposit, saving bank deposit या इस तरीके के किसी भी डिपॉजिट को मिला के 50,000 तक की डिडक्शन टोटल मिलती है। तो यहाँ पे सैंतालीस प्लस आठ पचपन हजार दो सौ एलिजिबल हो रहा है, पर मैक्सिमम जो डिडक्शन है वो 50,000 ही है, इसलिए ऑप्शन डी हमारा सही जवाब रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए 220। Suresh, a retired civil servant, received monthly pension of rupees 60,000. Monthly pension है ये, ध्यान रखिएगा, कम्यूटेड नहीं है, पर मंथ 60,000 रुपए। During the previous year 21-22, the amount of pension liable to tax after standard deduction would be. तो देखिए अगर आपको मंथली पेंशन मिलती है तो चाहे आप गवर्नमेंट एम्प्लॉई है चाहे आप नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉई है, ये फुल्ली टैक्सेबल होता है। तो इन that case 60,000 into 12 सात लाख बीस हजार रुपए आपकी सैलरी इनकम होती है। अब हमें पता है सैलरी इनकम में से सर स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलती है सोलह वन ए सेक्शन के अंदर, जो कि पचास हजार रुपए की है। ठीक है, तो ये पचास हजार रुपये आप कम कर देंगे तो छह लाख सत्तर हजार रुपये आपकी सैलरी इनकम रहेगी जो कि चार्जेबल टू टैक्स होगी। ओके, तो आंसर हो जाएगा आपका सी, six lakh seventy thousand rupees. आगे आ जाइए question number 221। Mister Atul, age है 63 इयर्स, रेजिडेंट इन इंडिया है, paid for himself through account pay cheque, health insurance, खुद के लिए हेल्थ इंश्योरेंस लिया दो लाख दस हजार का, और वो भी पांच साल के लिए, ठीक है, in one lump sum amount 28 March 2022। The eligible amount of deduction under section 80D for the assessment year 22-23 क्या होगा? देखिए, हम जो डिडक्शन देते हैं वो एक साल के लिए देते हैं। इन्होंने दो लाख दस हजार का प्रीमियम दे दिया पांच साल के लिए, तो जाहिर सी बात है एक साल का प्रीमियम कितना हुआ, हम डिवाइड कर लेंगे तो 42,000 आएगा। अब अगर ये नॉर्मल पर्सन होते, मतलब सीनियर नहीं होते, तो मैक्सिमम पच्चीस हजार तक की डिडक्शन मिलती, पर क्योंकि ये 63 ईयर से सीनियर है तो मैक्सिमम पचास हजार तक की डिडक्शन मिल सकती है। तो एक्चुअल बयालीस हजार रुपए एक साल का और मैक्सिमम पचास हजार रुपए, जो भी कम हो तो आंसर हो जाएगा 42,000। 42,000 इनको एट्टी डी सेक्शन में छूट मिल जाएगी। ओके, आगे देखिए question number triple two. Ramesh Tea Limited acquire a motor car six lakh twenty thousand on thirtieth August two thousand twenty one. The company is engaged in the manufacturing of tea in India. सीधा काम क्या है इनका? चाय की मैन्युफैक्चरिंग, ग्रोइंग नहीं है, मैन्युफैक्चरिंग है। The amount of depreciation allowable on such motor car would be, motor car पे कितना डेप्रिसिएशन लगेगा? तो देखो पहले तो आपको बता दें मोटर कार पे जो रेट ऑफ डेप्रिसिएशन है वो पंद्रह परसेंट होती है। दूसरी बात, इन्होंने थर्टीएथ अगस्त 2021 को परचेज की है और सेम डे ही पुट टू यूज कर ली होगी, तो एक सौ अस्सी दिन से ज़्यादा काम आई है, तो कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है। छह लाख बीस हजार का सीधा सीधा पंद्रह परसेंट कर दीजिए, तो अमाउंट आ जाएगा आपका नाइन्टी थ्री थाउजेंड। ठीक है, तो ए आपका सही जवाब होगा नाइन्टी थ्री थाउजेंड। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं question number 223। When an individual non-resident has total income exceeding 50 lakh, the amount of surcharge payable on income tax would be. देखिए रेजिडेंट है या नॉन रेजिडेंट है, सरचार्ज की रेट में यहाँ पे कोई फर्क नहीं है। इंडिविजुअल पे चार सरचार्ज की रेट है, जैसा मैंने पहले बताया, दस, पंद्रह, पच्चीस, सैंतीस। तो पचास लाख से एक करोड़ तक दस परसेंट, एक करोड़ से दो करोड़ पंद्रह परसेंट, दो करोड़ से पांच करोड़ पच्चीस परसेंट और पांच करोड़ से ऊपर थर्टी सेवन परसेंट। यहाँ पे बोला गया सर इनकम पचास लाख से ज्यादा है तो सरचार्ज की रेट कितनी होगी, टेन परसेंट होगी। ओके, चलिए, the tax required to be deducted at, किस रेट से टीडीएस कटेगा from the rent payable on plant and machinery, assuming PAN number are available, मतलब पेन डिटेल सामने वाले ने, डिडक्टी ने पेन डिटेल फर्निश कर दी है। तो देखिए सेक्शन 194 कौन सा है, आई है रेंट को लेके, जिसमें कहा गया कि प्लांट एंड मशीनरी का अगर रेंट है तो 2% टीडीएस है और लैंड एंड बिल्डिंग का अगर रेंट है तो 10% टीडीएस है, राइट, ओके। अब यहाँ पे हमें प्लांट एंड मशीनरी पूछा है तो आंसर हो जाएगा 2%। आंसर कितना हो जाएगा, 2%। क्वेश्चन नंबर 225 क्या कह रहा है, Mister Manoj, a resident employed in ABC Limited in Indian company, has gross annual salary income rupees twenty lakh sixty thousand. The standard deduction available कितनी होगी? सर आपकी सैलरी कितनी भी हो, अगर 50,000 से ज़्यादा सैलरी है तो आपको 50,000 की स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल जाएगी। तो आंसर है 50,000। पहले ये डिडक्शन 40,000 हुआ करती थी, अभी ये डिडक्शन 50,000 है, ठीक है। तो 50,000 की स्टैंडर्ड डिडक्शन इनको मिल जाएगी। नेक्स्ट आ जाइए 226, शेयर इन अनलिस्टेड। अब यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये छोटे-छोटे वर्ड्स है ना, ये आपको बड़े ध्यान से देखने हैं। अनलिस्टेड कंपनी पहले ही बोल दिया, लिस्टेड होता तो अलग चीज होती, अनलिस्टेड है तो अलग चीज है। तो share in unlisted company in order to be treated as long term capital asset should be held for minimum period of, कितने टाइम तक इसे रखें ताकि इसे हम लॉन्ग टर्म कह सकें। तो देखिए लिस्टेड शेयर के लिए 12 महीने हैं, लिस्टेड के लिए कितना है 12 महीने, जबकि अनलिस्टेड के लिए कितना है 24 महीने। तो आंसर हो जाएगा हमारा सी, 24 महीने। अगर आप 24 महीने के बाद इसे बेचते हैं तो इससे होने वाला capital gain long term capital gain होगा। क्वेश्चन नंबर 227 क्या कह रहा है, Padmaja power company private limited engaged in the generation and distribution of electrical power. It avails deduction under section 80IA. The gross receipt of the company is rupees 89 lakhs. The last date for filing of the return of income in order to eligible to avail deduction under section 80IA is. देखिए अगर आपको रिटर्न फाइल करनी है, ठीक है, और अगर आपकी ऑडिट नेसेसरी है तो आपको जो रिटर्न फाइल करने की ड्यू डेट है वो है 31 अक्टूबर 2021, और अगर ऑडिट की रिक्वायरमेंट नहीं है तो आपकी जो डेट आ जाती है वो आती है 31 जुलाई 2021। अब क्योंकि यहाँ पे ये डिडक्शंस क्लेम कर रहे हैं तो फिर आपकी ड्यू डेट क्या हो जाएगी, 31 अक्टूबर 2021। ओके, क्योंकि कंपनी है और कंपनी को ऑडिट करवाना जरूरी है, तो इसलिए 31 अक्टूबर 2021 आपकी ड्यू डेट हो जाएगी और एग्जेम्पशन क्लेम करने के लिए ड्यू डेट में रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। क्वेश्चन नंबर 228 क्या कह रहा है? Mister Hari Vallabh incurred medical expenditure of rupees one lakh twenty thousand in respect of disease specified in rule eleven double D for his father, age है 66 years, who is totally dependent upon him. The amount eligible for deduction from his GTI. देखिए 80 DDB section है। 80 DDB section में क्या बोला गया है, अगर आप अपने डिपेंडेंट का स्पेसिफाइड डिजीज का इलाज करवाते हैं तो एक्चुअल खर्चा और चालीस हजार रुपए जो भी कम हो उतने के आपको डिडक्शन मिल जाती है। अगर जिसका इलाज करवा रहे हैं वो सीनियर सिटीजन है तो चालीस हजार की जगह एक लाख तक की डिडक्शन मिलती है। तो एक्चुअल अमाउंट एक लाख बीस हजार और एक लाख रुपए which ever is less, तो डिडक्शन आपको कितनी मिलेगी, वन लाख रुपीज की, जो कि मैक्सिमम अमाउंट है। ओके, चलिए आगे चलते हैं question number 229। When Mister Avinash on long term capital gain of rupees one lakh eighty thousand on sale of listed share, his total income being rupees 10 lakh, the amount of income tax including cess on said long term capital gain. हमें सिर्फ अलग से, मतलब अलग से पूछा है कि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे टैक्स कितना लगेगा। तो देखिए अगर आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ है, सिर्फ लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन लिखा होता तो हम सेक्शन 112 में लेके जाते हैं, पर on sale of listed share लिखा है तो हम सेक्शन 112 ए में लेके जाएँगे। सेक्शन 112 ए में क्या बोला गया है कि आपको जो भी गेन हुआ है वो 1 लाख तक तो क्या होता है, एग्जम्प्ट होता है, और अबो 1 लाख पे क्या होता है, 10% की रेट से टैक्सेबल होता है। ठीक है, अब इनको फायदा हुआ सर 1,80,000 का, तो जाहिर सी बात है 1 लाख तो एग्जम्प्ट हो जाएगा और 80,000 का 10% टैक्स लग जाएगा 8,000 रुपए। उस 8,000 पे एचईसी लग जाएगा 4%, तो ये हो जाएगा आठ चौक बत्तीस, मतलब 320 रुपए। तो 8320 हो जाएँगे सिर्फ कैपिटल गेन पे टैक्स अगर हम बात करें तो। तो आंसर हमारा हो जाएगा सी 8320। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं question number 230। Following expenses are allowed from dividend income. Dividend income में से कौन-कौन से खर्चे की छूट मिलती है? तो सर डिविडेंड इनकम में से हम बात करें तो कौन-कौन से खर्चे की छूट मिलती है? पहले डिविडेंड इनकम एग्जेम्प्ट हुआ करती थी, बाद में इसको टैक्सेबल किया गया, और जब इसको टैक्सेबल किया गया तो इसके रिगार्डिंग खर्चों पे कुछ रेस्ट्रिक्शन लगाई गई, तो बोला गया अगर आपने इसके लिए कोई लोन लिया है तो उसकी छूट आपको मिल जाएगी। तो आंसर होगा इंटरेस्ट ऑन बोरोइंग कैपिटल, वो भी कुछ लिमिट तक।
क्वेश्चन नंबर 231 देख लीजिए। The maximum amount of leave salary not chargeable to tax as specified government in case of non government employee. ये तो पहले आ चुका है क्वेश्चन कि अगर, अ, लीव इनकैशमेंट की आप कैलकुलेशन कर रहे हैं तो स्टेच्यूटरी लिमिट क्या होगी, 3 लाख रुपए, ठीक है। 3 लाख तक आपका अमाउंट मैक्सिमम एग्जेम्प्ट हो सकता है, मतलब मैक्सिमम एग्जेम्पशन जो है वो 3 लाख तक हो सकती है, ठीक है। Question number 232, standard deduction under section 16 1A, ये वन ए सेक्शन है, ठीक है। तो सर 50,000 रुपए तक की आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलती है सैलरी में से, अगर आपकी सैलरी 50,000 से ज़्यादा है तो। अगर आपकी सैलरी ही 50,000 से कम है तो जितनी सैलरी है उतना डिडक्शन मिल जाएगा। तो आंसर हो जाएगा लोअर ऑफ 50,000 और सैलरी। अगर सैलरी 50 से ज़्यादा है तो 50 की डिडक्शन, सैलरी 50 से कम है तो जितनी सैलरी है उसकी डिडक्शन। अब देखो आंसर तो वैसे 50,000 भी सही था, पर ये ज़्यादा सही है, तो हमें मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर देना होता है, तो B will be right answer. चलिए question number 233, in the case of foreign company with the total income of more than 1 crore but less than 10 crore the surcharge will be leviable. देखिए फॉरेन कंपनी के लिए सरचार्ज की 2% और 5% रेट है, मतलब 1 से 10 करोड़ के बीच में इनकम है तो 2% और अबो 10 करोड़ है तो 5%, जबकि इंडियन कंपनी के लिए ये 7% और 12% होता है। हमसे पूछा है फॉरेन कंपनी और इनकम है 1 करोड़ से 10 करोड़ के बीच में, तो इन that case rate रहेगी 2%, तो आंसर हो जाएगा सी 2%, ठीक है। और आखिरी क्वेश्चन है हमारा इस पूरे सब्जेक्ट का 234 क्वेश्चन, ठीक है। तो चलिए इसको भी देख लेते हैं। Interest on housing loan taken by an individual being his first residential house is eligible for deduction under section eighty double E up to the maximum amount. Eighty double E में कितनी छूट मिलती है ज्यादा से ज्यादा, तो है 50,000 रुपए। This deduction is apart from 24B। 24B में जो है interest on loan house property वाले चैप्टर में, वहां पे तो जो मिलती है वो तो मिलती है, उसके अलावा अलग से 50,000 रुपए की डिडक्शन आप एट्टी डबल ई में क्लेम कर सकते हैं interest on loan for residential house property में। लीजिए सब, ये आपके CMA inter paper number 7 direct tax के एमसीक्यू कंप्लीट हो चुके हैं। I hope आपको इसमें काफ़ी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी मिली होगी और ये आपकी आने वाले एग्जाम में मदद करेंगे। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे नए सब्जेक्ट के साथ। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कर लें। Thank you.